थोड़ी से दूद और पोही की ऐसी रेसिपी देखने के बाद आप चौक जाएंगे और यकीन ही करेंगे कि पोही से भी ऐसी स्वादिश्ट और डिलीसिस रेसिपी बनाई जा सकती है आज मैं आपकी रेड़ी कराए हूँ दो चीजों से मिलकर बनी हुई ऐसी शांदा रेसिपी जिसको देखने के बाद आप इसे बनाने से खुद को रोक नहीं पाएंगे इसकी गैरेटी ले लो तो यह एकदम यूनीक और बहुत बहुत तेस्टी और हल्दी सी रेसिपी बनाने के लिए मैंने दो कप पोहे का यूज़ किया है आज मैंने यहाँ पर जो पोहा यूज़ किया है वो थोड़ा सा मोटा है अगर आपके पास मोटे वाले पोहे हैं तो आप वही लिज़ेगा दीरे दीरे चलाएंगे ना तो पोहा अच्छी तरीकिये से फूट कर बड़ा बड़ा हो जाएगा तो देखिए मैंने यहाँ पर पोहे को लगबग 5 मिनट के लिए भून लिया है 5-7 मिनट हम और इनको भूनेंगे और आप देख सकते हैं पोहे के जो दाने हैं वो इस तरीके से फूल कर बड़े-बड़े हो जाते हैं मोटा वाला पोहा लेंगे तो आपके भी जो दाने हैं वसी तरीके से मोटे-मोटे हो जाएंगे या फिर अगर पतले वाले लिये हैं तो बस उनको क्रिस्पी कर लिजे तो आप देख सकते हैं पोहे हमारे अच्छी तरीके से भून करके रेडी हो चुके हैं क्रिस्पी हो गए है और बढ़िया से फूल भी गए है जैसा के आप देख रहे हैं तो इनको आप लो टो मेडियम फ्लेम पे बारा से पंदरा मिनिट के लिए भून लीजे पोहा हमारा एकदम पढ़िया तयार है कोई भी घी तेल बिल्कुर आइड मत कीजेगा बस इनको ड्राय रोश्टी हमें करना है चले इनको थोड़ा सम चेक कर लेते हाथों से दबा करके कि अच्छे से क्रिस्पी हुए है नहीं यह देखे दबाते ही अच्छी तरीके से पाउडर होने लगे है बढ़िया से क्रिस्प हो गये है यह देखे तो चलिए अब हम क्या करेंगे गैस कफलें बंद करेंगे और पोहे को निकाल देंगे किसी भी बड़ी बरतन में ताकि इनको आसानी से ठंडा किया जा सके तो मै मैंने यहाँ पर एक साफ और सूखा मिक्सी का जार लिया है नमी नहीं रहनी चाहिए नहीं तो यह अच्छे से पीसेंगे नहीं और मिक्सी के जार में हम यह ठंडे की हुवे सारे पोहे जो हमने भून कर रेड़ी किया था यह एड़ कर देंगे यह देखें और अब इसमें बहुत ही बारीक सा हमारा यह टेक्शर हो गया है यह देखिए उसी तरीके से हमें इनको पीस करके रेड़ी करना है आप जिसनी भी क्वांटिटी में रेसिपी बनाना चाहते हैं उस हिसाब से पोहे को बढ़ा भी सकते हैं मैंने दो कप यानि धाइसो ग्राम के असपस यह अब हमें लेना है एक बड़ी सी मिक्सिंग बोल और इसमें हम यह पीसा हुआ पोहा डाल देंगे इसमें एक दम बढ़िया सा फ्लेवर देने के लिए मैं डाल रही हूँ डेसी केटिड कोकुनट पाउडर यानि नारियल का बुरादा आप चाहे तो ताजे नारियल को भी क कौनट का इसत्माल कर रहे हूँ आप जाधा भी ले सकते लिकिन जाधा भी डालेंगे तो आपको पकाने में उतना ही टाइम लगेगा इसल्बी चार कप दूद लेंगे तो आप कोई से भी टोन मिल्क या फिर फुल क्रेम ग ले सकते हैं और अगर आपको ये मिल्क नहीं प यह देखें, तो अच्छी तरीके से मिक्स कर लीजे, चाहे तो विसकर से मिस्क कीजे, ताकि इसमें जो छोटे-चोटे लंप्स वगरा हैं, वो ना रहें, इस रेसिपी को आप किसी भी तोहार में बना सकते हैं, महमानों को अगर आपको कुछ सर्प्राइज देना है, तो जो बदाम नहीं डाला है, घी नहीं डाला है, बिना चीनी के भी यह बन कर तयार होती है, और बहुत जादे गजब की होती है, तो देख सकते हैं, मैंने पोहे को दूद में अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है, यह देखें, एकदम स्मूध हो गया है, तो चलिए इसको 5-7 मिनिट के लिए हम साइड में रख देंगे, ताकि पोहा अच्छी तरीके से फूल जाए, तब तक हम इस रेसिपी को मीठा बनाने के लिए तयार करते हैं, शेरप, तो शेरप बनाने के लिए हमें कुछ भी पकाने की ज़रत नहीं है, हम क्या करेंगे एक इस तरीके से छोट मोटी मोटी असुद्धियां हो, धूल मिट्टी हो, तो वो असानी से हम इनको निकाल सकें, तो इस तरीके से इनको भीगा के जरूर रखिएगा, ताकि जो गुड़ है वो जद्दी से पिखल जाए, बीच-विच में इनको चलाते रहिएगा, ताकि जो गुड़ के बड़ पर ये घी डालेंगे, एक या देड़ चमच, घी बिल्कुल ओप्सिनल है, आप चाहें तो घी को हटा सकते हैं, लेकिन मुझे इस रेसिवी में घी बहुत पसंद है, इसलिए मैं डाल रहे हूँ, अगर आपको नहीं पसंदे तो आप हटा सकते हैं, और पोहा देख सकते है पांच मिनट साइड में रखा था मैंने, कितना इस तरीके से गाढ़ा हो गया है, बढ़िया से दूद को अब्सॉब कर लिया है, तो घी हमारा हलका गरम है, तब हम इस पोहे के मिक्षर को डालेंगे, ध्यान रहे है घी जादा गरम नहीं होना चाहिए, या पैन अगर आप अब बिना घी के बना रहे हैं, तो पैन भी जादा गरम नहीं होना चाहिए, तब आप ये पोहे का मिक्षर इसमें डालें, और अच्छी तरीके से इनको मिक्स करेंगे, थोड़ी देर में ही अच्छी तरीके से जो घी है वो पोहे में घुल मिल जाएगा, तो फ्लेम एकद इसको लगभग 15 दिन तक स्टोर भी कर सकते हैं, अगर आप घी के बिना बनाते हैं, तो 7-8 दिन रख सकते हैं, स्टोर कर सकते हैं, लेकिन घी डालेंगे तो 15 दिन तो चली जाते हैं, ये देखें, घी बढ़िया से पोहे वाले मिक्षर में घुल मिल गया है, और पोहा भी अच्छी तरीके से गरम होने लगा है, अब इसको थोड़ी दिर हम ठक देंगे, ऐसा इसलिए, क्योंकि अगर आप इनको ठकेंगे नहीं, तो छोटे-चोटे बबल्स उड़ते हैं इस तरीके से, जो आपकी उपर पढ़ सकते हैं, ये देखें, तो फ्लेम को मैंने लो टो म मदद से इस तरीके से चलाओंगी, ताकि जो तली में बैठा हुआ है, वो निकल जाए, और ये बढ़िया से गाढ़े हो गए हैं, तो अब बार यातिये इसमें चासनी डालने की जो हमने गुड़ से बनाया था, तो गुड़ बढ़िया से पिघला हुआ होना चाहिए, और गुड़ को मैने चान लिया है, मिक्षर को अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे, ताकि जो पोहा है, वो बढ़िया से गुड़ वाली चासनी में अच्छी तरीके से घुल मिल जाया है, जो भी छोटे मोटे चंक्स दिख रहे हैं, बबल्स दिख रहे हैं, वो एकदम स्मूध होना चाहिए तो इस टाइम पे फ्लेम को एकदम कम कर लीजे ताकि इसे घुलने में आसानी रहे और तली में लगे नहीं तो ये देखें अच्छी तरीके से घुलने लगा है जो भी छोटे चोटे बबल से आप इस तरीके से चलाएंगे न तो वो अच्छी तरीके से स्मूध तो आप देख सकते हैं, यह मिक्षर का कलर भी चेंज हो गया है, और यह थोड़ी से गाढ़े भी हो गये हैं, बीच बीच में से चलाते रहेगा, ढखिएगा नहीं, यह देखें, एकदम स्मूध लग रहा है, आप ऐसे भी इसको खा सकते हैं, यह ऐसे भी बहुत टेस्टी ल जाएं और अगर आपको ड्राइब फ्रोट और भी डालने है, तो आप इसमें बदाव, पिस्ता, जो भी आपको पसंदाए, मख्हान भी डाल सकते हैं, मैंने आपको थोड़ा सक काजू एड़ किया है, अगर आपको काजू भी डालना है तो आप पूसे भी हटा सकते हैं, बढ़िया से मिला लीजे, थोड़ी दिर में आप देखेंगे कड़ाई को यह छोड़ने लगेंगे, आप साइड साइड से घी भी रिलेज करने लगेगा, तो टोटल मैंने इनको 30 मिनट के लिए पकाया है, यह मिक्शर काढ़ा करने के लिए, मिडियम फ्लेम पे आप देख सकते हैं यह गाढ़ा हो गया है, लेकिन अभी यह तयार नहीं है, जैसे इस तरीके का टेक्शर होने लगेगा, यह घी छोड़ने लगेगा, तब समझें क आपकी रेसिपी तैयार होने वाली है, तो देख सकते हैं, लगबग 30 मिनट के बाद यह मिक्शर हमारा एकदम बढ़िया स्मूद और इकदम शांदार दिख रहा है, खुश्बू बिसकी बहुत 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 ही गजब की आ रही है, आप यह एक बार इसको जरूर ट्राइ कीजेगा, देखना गाजर का हलवा भी आपको फीका लगेगा इसके आगे, एकदम स्मूद और बहुत अची तरीके से इसका घी रिलीज हो गया है, तो आप गैस का फ्लेम बंद करें, और इनको जमाने के लिए मैंने ट्रे तैयार किया है, ट्रे में मैंने बटर पिपर तो आप नॉर्मल थाली भी ले सकते है, उसमें थोड़ा सा घी ग्रीस कर लीजेगा, ताकि इसे निकालना आसान रहे, और अब हम इसमें ये गरम-गरम मिक्षर ट्रे में डाल देंगे, ये देखे, लगबग एक किलो के असपास हमारी ये मिठाई बनकर तयार हो जाती है, तो पूरा मिक्षर में डाल दिया है ट्रे में, आप इनको ऐसे भी गरम-गरम खा सकते हैं, थोड़ा सा घी एड़ करके ऐसे भी ये बहुत ही शानदार लगते हैं अगर आपको गरम-गरम खाना हो, मैं इनको ट्रे में अच्छी तरीके से स्प्रेट कर लूँगी एकदम ब और अब इस तरीके से चाकू से हम अपने मन पसंद शेटम में इनको काट लेंगे चौकू ऑर ती कोना जैसे आपको अच्छा लगे आप इनको काट सकते हैं तो मैं इनको इस तरीके से चौकूर चौकूर काट लूँगी ये देखिए अभी कितना शांदार लग रह और नि इसी काजू चॉप करके हम इसके उपर गारिश करेंगे, आप अपने मन पसंद जो भी ड्राइफ रूट हो या फिर चांदी वर्क से आप इसको सजा सकते हैं, किसी बित्योहार में या फिर जब भी कुछ अलग सा मीठा खाने का मन करें तो आप इस रेसिपी को ज़रूर बना जाएंगे, आपको इसे खाने में दादों की भी जरूरत नहीं है, चली मैं आपको तोड़ कर दिखाती हूँ, यह देखिए, एकदम दानेदार और बहुत मज़ेदार शांदार इसका टेस्ट है, जरूर एक बार बनाईएगा, बहुत पसंद आएगी आपको, तो कैसी बनाईए, सब को खिलाईए और सब के साथ शेयर कीजे, कल आपसे फिर मुलाकात होगी, एक और ने रेसीपी के साथ, तब तक के लिए टेक कियर, और बाबाई